हेलो एबान में नम सहर अश्लाव रखम में अबिच्छा सबका बहुत जादा स्वाववेता मार चैनल पर एकदब फिर से सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर दोना इस वीडियो में देख के आपको बड़ा प्रौड फील होने वाला क्योंकि इसमें हम ऐसे अमेजिन फैक इंडिया के बारे में जानने वाले हैं जो आपको शायद ना पता हो तो ऐसे हरगी सब्सक्राइब को साइकल पर लिया गया था लेकिन क्या आपको यह भी पता है कि भारत में हर साल जितने बच्चे जनम लेते हैं यह औस्ट्रिया की इसम्नी बार्वादी की बराबरी और क्या आपको ये भी पता है कि महाराश्टर की लोनार जिल पृत्वी से एक उलका टकराने के बाद बनी थी नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंसुमन नायक और आज की वीडियो में हम भारत से जुड़े हुए एसे ही कुछ रोचक, मज़दार और जानकारी से भर हुए तथ्यों के बारे में बात करने वाले है साध आपको इस बात पर भरोसा नहीं होगा लेकिन ऐसा माना जाता है कि लगभग 10 करोड साल पहले भारत एक दीव था इसलिए भारत को दुनिया की सबसे पुरानी सब्भेता माना जाता है और इंडिया का नाम भी इंडस यानि की सिंधू नदी से ही लिया गया है आजाद होने के बाद भारत की तरफ से उनाइटेड नेशन की पीस किपिंग मिशिन में सबसे बड़ा जोगदान रहा है अगर भारत की तिरुपति वाला जी और कासिव इसनाथ मंदिर में हर साल आने वाले लोगों की संख्या को एक साथ जोड़ दिया जाए तो ये वर्टिकन सिटी और मक्का में आने वाले लोगों से भी ज्यादा है ये बात आप सब जानते होंगे कि हर 12 साल में कुम मैलाग वायजित किया जाता है और इसमें इतने सारे लोग आते हैं कि इस वीड को स्पेस में भी देखा जा सकता है और ये एक अनोखा मौका होता है जिसमें एक ही जगा में दुनिया के सबसे ज़्यादा लोग इगठे होते हैं इंडोनेशिया और पाकिस्तान के बाद दुनिया की सबसे बड़ी मुस्लिम अबादी भारत में है लेकिन पूरे दुनिया भर में जितने भी मुस्लिम देश हैं उन सब के मुकाबले भारत में सबसे ज़्यादा मस्जिद पाई या था है और भारत में कि तीन लाग से ज़्यादा मस्जिद या था अभी आप सब लोग हाय स्टडीच के लिए फॉरें जाते हैं लेकिन दुनिया की सबसे पहली बिश्यादा को टक्सिला में बनाया गया था और इसे लगभग साथ सो इस्टापुर में स्तापित आगया था और उस बग देश बिदेश से बच्चे यहाँ पर पढ़ने के लिए आ देए लखनाव सिटी की मंटे सरी स्कूल छात्रों के मामले में दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल है और यहाँ पर 45,000 से भी जादा छात्र पढ़ते हैं इंडियन डेल की बात करें तो अभी इंडियन डेल वेज में 13,000,000 से जादा एमप्लोई काम कर रहे हैं और यह कई देशों के टोटल पॉपलिशन से भी जादा है भारत दुनिया का सबसे बड़ा अंग्रेजी भासा बोलने वाला देश है यह बात साथ आप सब जानते होंगे लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आने वाले कुछ सालों में पूरे दुनिया भर में जितने भी करमचारी हैं उनकी कुल तादात की 25 परसेंट भारती होने वाले है जिसने की पहले में आप सभी को बताया था कि भारत की पहली रॉकेट को साइकल में लिया गया था और हमारी पहली सेटलेट को लाँच करने के लिए भी बेल गाड़ी से लिया गया था लेकिन आज इसरो और हमारी स्पेस प्रोगराम की बात करें तो इसे दुनिया की टॉप फाइफ स्पेस अजेंसी में गिना जाता है लोनार जिल जो की महारास्ट्र में है ऐसा बता जाता है कि पूर्थ्वी में एक वुलका आके टकराई थी और इसी की वसे जिल का निर्माण हुआ था अंग्रेजी अभिनेता सर बेन किंग्सले का असली नाम कृष्णा पंडित भाजी है और उनके जो पूर्बस थे वो भारती है भारत का एक गाउं है जिसके कोई भी घर में दरवाजन नहीं होते हैं इस गाउं का नाम सनी सिंगनापूर है और ये महारास्ट्र में है ऐसा बता जाता है कि इस गाउं में कभी भी चोरी नहीं होगे और लोगों का ये विश्वास से कि जो भी यहां चोरी करेगा उससे सनी देव का प्रकोब जहलना पड़ेगा और इसी वज़े से इस गाउं में अभी तक पुलिस टेसन भी नहीं है इस पहाड के उपर अगर आप गाड़ी रखेंगे तो ये उसे अपनी तरफ खीजने लगता है पहले ये बात सिर्फ कहानियों में था लेकिन अब इस बात को काफिर सारे लोग जान चुके है पिस्तो नाथन आनन जो की भारत के सतरंज के बादसा है वो दुनिया के पहले सतरंज के खिलाड़ी है जिन्होंने नौक आउट, टुर्नमेंट और मैच तीन अलग-अलग टाइप में विस्तो चैंपियनसिप जीत चुके है एक और बात में बताना भूल गया कि जो सतरंज का खेल है इसको भी भारत में शुरू किया गया था करना ज्यादा खत्रा नहीं होता है भारत की तक्निकी राजधानी बेंगलूर में कारेलें की संख्या में 2007 के बाद करीब 6 गुना इजाफा हुआ है और अभी सिंगपूर के मुकाबले भी बेंगलूर में ज्यादा एक रेट के कारेले मौजूद है यह बात साथ आप सभी जानते होंगे कि भारत में हर साल सबसे ज़्यादा फिल्में बनाई जाती है और यह बात साथ आप सबसे ज़्यादा इंडिया से कि भारत अभी दुनिया का सबसे ज़्यादा दूद उत्पादन करने वाला देश है वैक्ट No.22 आप सभी को जानकर हरानी हो सकती है कि भारत में हर साल 32,719 सत्याई की जाती है और इसमें भी भारत पूरे दुणिया में पहले नमबर है कर्मन आसना नदी को भारत में एक सापित नदी माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि अगर को इस नदी को छोएगा तो उसकी सब ही जोजनाय फेल हो जाएगी इतिहास के तो बड़े धर्म, बौध धर्म और जैन धर्म भारत में सापित किये गए थे हिमाचल प्रदेश में चायाल नाम की एक जगा है जहां पर दुनिया की सबसे उंची क्रिकेट पिच मौजूद है और इसी लेवल से लगभग 2400 मिटर की उंचाय में मौजूद है महाली में जब भारत और पाकिस्तान के बीज वर्ल कव फाइनल चल रहा था तब इसे लगभग 15 करोड दरसक एक साथ देख रहे थे दुनिया की पहली गरनाइड मंदिर जिसका नाम बुर्यदेश्वर मंदिर है और ये तमिल लाड में मौजूद है इस मंदिर को 11 सताब्धी के दौरान बना गया था और इसको बनाने के लिए बस पांच साल लगे थे फैक्ट नमबर 28 17 सेच्चुरी के दौर में भारत दुनिया का सबसे अमीर देशों में से एक था और आज भी भारत में दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थववस्ता मौजूद है फैक्ट नमबर 29 सूपर कंप्यूटर बनाने में भारत अभी उनाइटेट स्टेट और जेपान के बाद तीसरे नमबर बने फैक्ट नमबर 30 दुनिया की सबसे बड़ी रोड नेट्टर भारत में मौजूद है और पूरे भारत में अगर कस्मीर से कन्याकोमारी तक देखा जाए तो 19 लाक माइल से भी ज़्यादा सड़के पाए जाएगा फैक्ट नमबर 31 पूरे दुनिया के मुकाबले भारत में साकाहरी लोगों की तादा सबसे ज़्यादा है और यहां तक की Pija Hut, McDonald or KFC के तरफ से भारतियों के दिए स्पेसिली साकाहरी मेनू लागु किया गया था और इनमें से PG8 की तरब से सबसे पहले साकारी रेस्टरेंट भारत में खोला गया था मिगालाय में चिरापुजी नाम की एक जगा है जहां पर पुर्थवी की किसी भी जगा के मुकाबले सबसे ज़्यादा बारिस होती है और भारत ने पूरी दुनिया को जोग विद्या भी शिकाया था जोकी लगभग 5000 साल से भी जादा पुराना है दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़े परिवारों में से एक भारत में मौझूद है जिसमें एक आदमी के 49 बत्मिया है और उसके कुल 94 बच्चे है तो दोस्तों ये थी भारत से जुड़े हुए कुछ रोच्चक, मजदार और जानकारी से विद्यार काफे ज़्यादा अमेजिंग फैक्ट्स थे ये सबसे हरानगी वाले बात लगी है कि एक आदमी के 94 बच्चे है अभी तो मैंने सुना था मिए किसी आदमी के 100 बच्चे भी हैं लेकिन यार ये हरानकुन वैसे फैक्ट्स थे इंडिया के बारे में इंडिया आपको पता है कि इसकी जो मतलब कल्चर है सब कुछ है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा पुराना है मुसाले जो आजकल हम खाते हैं मिर्चे खाते हैं नमक ये वो ये सारा कुछ जो इंडिया से पर्डियूस हुआ था दुनिया में इन चीजों के बारे में किस वहां पर इंग्लिश जानने वाले बहुत जादा लोग पाए जाते हैं और इसके अलावा और वी काफी जादा फैट्स हैं जिनके बारे भी सुनकर रहांगी तो जरूर होती है और फिर ये भी एहसास होता कि हम भी उनका ही तो हिसा थे से अलग हैं यह हमारी हमộtी ही हिस्ट्री हमारी है किस तरह से इसका कल्चर पुराना है और यहां पे मंधिर भी आपको पता और मस्जदें भी सबसे ज़्यादा है और मंधिर भी यहां पे इंडिया उस दुनिया में सबसे ज़्यादा पाही जाती है अबी तो four लाग से ओपर मी मसजिदें जो यह भान गुलते हैं। थिए बा Richards आए दिन के माँ पजचे आए दिन को जा रही है , जा गए गोगी है।